बेटा आज हमें सेल्फ प्रैक्टिस 15B करना है, हम इस वीडियो में करेंगे। तो देखिए question number one is from the table of the value showing the coordinate of the points highlighted on each of the graph given below and hence write the equation showing the relationship between x and y axis. ठीक है, तो सबसे पहले मतलब आपको कुछ पॉइंट्स दिए हैं जो कि हाईलाइटेड है, उनका क्या करना है, एक्स वाला कोऑर्डिनेट निकालने हैं, मतलब वो एक्स पे कहाँ पे है और वाई पे कहाँ पे है। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट हमको ये है, इसका देखिए एक्स एक्सिस पे ये कितने पे है, थ्री पे, और वाई से वन पे, तो हम लिखेंगे एक्स का थ्री है, वाई का वन है। सेकंड पॉइंट का देखा हमने, एक्स का सिक्स है और वाई का टू है, तो हमने सेकंड का लिख दिया। ऐसे ही थर्ड वाला एक्स के नौ पर है और वाई पे थ्री पे है, तो हमने ये लिख दिया उसके पॉइंट। फिर हम सबका रेशियो निकालेंगे, एक्स अपॉन वाई करेंगे, तो पहला वाला रेशियो क्या आ जाएगा, थ्री अपॉन वन, सेकंड का क्या आ जाएगा सिक्स अपॉन टू, और थर्ड का क्या आ जाएगा नाइन अपॉन थ्री। अब हम देखते हैं कि क्या ये कैंसिल हो रहे हैं, तो थ्री अपॉन वन का तो एज it is आएगा, ठीक है, लेकिन एक्स सिक्स अपॉन टू जो है वो टू की टेबल से कैंसिल हो रहा है, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, तो इसका क्या आ जाएगा थ्री अपॉन वन। ऐसे यहाँ पे भी देखिए थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, तो इसका भी क्या आ जाएगा थ्री अपॉन वन। ठीक है, अब क्या करेंगे, इक्वेशन बनानी है तो वाई को वहाँ हम क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो एक्स की एक्स का वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो एक्स आएगा और थ्री का वाई के साथ हो जाएगा तो थ्री वाई आ जाएगा, तो ये इक्वेशन बन जाएगी। हम बोल देंगे then the relation is x equals to three upon three y. ठीक है, ऐसे सेम आपको, और ये जो आपको ऐसे ग्राफ में ही नहीं करना है, आपको पहले ग्राफ बनाने के बाद ये नीचे उसका सॉल्व करना है। ठीक है, मैंने तो यहाँ जगह नहीं थी इसलिए ऐसे कर दिया है। बी वाले में देखिए सेम ऐसे ही फर्स्ट पॉइंट देखा हमने कि कहाँ है, फर्स्ट पॉइंट ये भी है देखिए, तो थ्री एक्स का थ्री और वाई का क्या होगा जीरो, पहला एक्स का थ्री वाई का जीरो। सेकंड पॉइंट एक्स का फोर है वाई का वन है। फिर थर्ड पॉइंट एक्स का फाइव है वाई का टू है। फोर्थ वाला एक्स का सिक्स है वाई का थ्री है, और ये एक्स का सेवन वाई का फोर। ये पॉइंट्स लिख लिए, सबका रेशियो लेंगे तो इसका थ्री अपॉन जीरो आएगा, इसका फोर अपॉन वन आएगा, इसका फाइव अपॉन टू आएगा। हमें सिर्फ तीन निकालने रहते हैं, ठीक है, तो हम ज़्यादा नहीं लेते। अब रिलेशन देने के लिए हमको क्या बन जाएगी इक्वेशन, तो देखिए इधर करेंगे तो x बराबर जी, x is equal to zero, इसमें तो जीरो चला जाएगा, है ना, तो जीरो तो हम ये वाला नहीं ले सकते कंडीशन, हमको x को जीरो नहीं करना है। हम सेकंड वाले में देखें तो x बराबर वन आ जाएगा, x is equal to four y आ जाएगा, ठीक है, x is equal to क्या हो जाएगा फोर वाई, तो रिलेशन हम ये ले सकते हैं, ठीक है, तो ये इसका रिलेशन हो जाएगा। हम्म, ऐसे ही फिर उसके बाद थर्ड वाले में देखिएगा आप, इसमें आपने पॉइंट्स दे लेंगे और आप उसका रिलेशन बता दीजिएगा, ठीक है। ऐसे ही डी वाले में भी सबके अपने पॉइंट्स लेकर उसका रेशियो निकाल के उसका वो बता दीजिएगा, ठीक है। अब आता है question number two, copy and complete the table of the values of और each question, hence draw the respective graph. Graph भी बनाना है, ठीक है। तो देखिए पहला हमको x की वैल्यू जब जीरो है तो इक्वेशन ये है, तो यहाँ पे जीरो रखेंगे तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी, zero plus five is equal to five.
तो यहाँ पुट कर देंगे कि ज़ीरो रखने पर y की वैल्यू क्या आई? फाइव। फिर दूसरा जब x बराबर फोर हो तो यहाँ फोर रखेंगे तो फोर प्लस फाइव कितना हो जाएगा? नाइन। तो y की वैल्यू क्या आ जाएगी? नाइन। ऐसे ही फिर सेवन रखना है तो सेवन प्लस फाइव करेंगे तो ट्वेल्व। फिर क्या है, आप उसको ग्राफ में प्लॉट कर देंगे तो वो तो ईजी है, जैसे ये प्लॉट करते हैं तो मैं आपको भेज दूंगी, आप उसमें देख लीजिएगा। ऐसी सेकेंड इसमें कंडीशन है टू एक्स, ठीक है, तो जब एक्स की वैल्यू क्या रखेंगे? वन, तो टू इंटू वन टू हो जाएगा। दूसरा जब थ्री रखें तो टू थ्री जा सिक्स हो जाएगा, और तीसरा सिक्स रखें तो सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा, ठीक है। ऐसे फिर इसका भी ग्राफ बना लेंगे। सी वाले में देखिए इधर पे जीरो रखना है तो zero into two zero, zero minus three minus three आ जाएगा आंसर। थ्री रखेंगे जब तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स में से थ्री गया तो थ्री। फोर रखेंगे तो फोर टू जा एट माइनस थ्री फाइव आ जाएगा। फाइव रखेंगे तो फाइव टू जा टेन माइनस थ्री सेवन आ जाएगा, ठीक है। ऐसे यहाँ पे भी फाइव रखेंगे तो फाइव में से फाइव गया जीरो, एट रखेंगे तो एट में से फाइव गया थ्री, नाइन रखेंगे तो नाइन में से फाइव गया फोर, और इलेवन रखेंगे तो इलेवन में से फाइव गया सिक्स, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में भी देखिए आपको ग्राफ बनाना है, y बराबर फाइव एक्स जो है वो आपकी इक्वेशन दी गई है, ठीक है। तो इसको आपको क्या करना है, कर लेना है, ठीक है। तो ये मैं भेज दूंगी, वही वैल्यू पुट करके करना है। तो ये जा, कुछ रखा नहीं है इस पर, मैं आपको भेज दूंगी, आप उसको देख लीजिएगा और ड्रॉ कर लीजिएगा। ओके, ऐसे ही क्वेश्चन नंबर फोर्थ में भी करना है। फिफ्थ वाला देखिए, इसमें हमको ग्राफ बनाना है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन का एक ग्राफ बनाना है जिसमें टेम्परेचर ये अलग अलग दिया गया है कि फाइव ए एम में ट्वेंटी वन है, सेवन ए एम में ट्वेंटी थ्री है, ठीक है, ऐसे बढ़ रहा है टेम्परेचर। तो उसका ग्राफ बनाएंगे तो ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, ये पीछे बना हुआ है, ठीक है। तो ये आपको कि फाइव में कितना था, ट्वेंटी वन था, तो देखिए फाइव का ट्वेंटी वन, फिर सेवन पे कितना हो गया, ट्वेंटी थ्री, तो दूसरा पॉइंट मिल गया। फिर नाइन पे कितना हो गया था, ट्वेंटी नाइन, ये तीसरा पॉइंट। तो ऐसे सारे पॉइंट्स जब मिलने के बाद उनको क्या करेंगे हम, उनको मिला देंगे तो हमको एक लाइन बन जाएगी, बस यही करना था, ठीक है। फिर उनके कुछ आंसर देने थे कि पहला था plot the points on a graph then the join the points with straight line, उसको स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर सकते हैं, तो ये हमने कर दिया। सेकेंड था ऐसे उनके आंसर्स कर देने हैं, ठीक है। ऐसे सिक्स वाले में भी आपको, आपको इंटरेस्ट निकालनी है तो देखिए सिक्स वाले की रेट का ये वाला फॉर्मूला लगा के आप निकालेंगे, ठीक है। तो आप पहले ट्राई कीजिएगा, नहीं बनेगा तो मैं तो भेजूंगी, देख लीजिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ में भी आपको यही करना है, ग्राफ बनेगा, सारे पॉइंट्स दिए गए हैं, जनवरी का फिफ्टीन है, फेब का एट है, तो सबको एक तरफ जन मंथ्स को लेकर और दूसरी तरफ नंबर्स को लेकर फिर पॉइंट्स रख लेंगे और उनको क्या कर देंगे, मैच कर देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, Smriti was admitted to the hospital with the chest infection, उसको चेस्ट इन्फेक्शन हो गया है, तो आपको ग्राफ से इन्फॉर्मेशन लेनी है। पहला, what was the Smriti's temperature at eight P M Saturday, आठ पी एम सैटरडे की बात है, ठीक है। तो ये देखिए Saturday Sunday Monday eight P M, Saturday के एट पी एम में देखिए उसकी क्या था उसकी, ठीक है, कितना था टेम्परेचर उसका, अ, तो ये देखिए एट पे उसका कितना ये Thirty eight point eight something होगा यहाँ पे, ठीक है? तो आप लिखेंगे thirty eight point eight. Second, eight A M Sunday, eight A M Sunday की बात, एट ए एम संडे को उसका टेम्परेचर कितना था, तो ये भी आप मैच कर लेंगे तो कितना था, थर्टी एट पॉइंट सिक्स था, ठीक है। फिर ऐसे ही midnight Sunday, midnight Sunday को कितना था, तो ये मैंने लिख दिया है, देख लीजिएगा। बी वाला, what was the change in her temperature for four P M on Sunday to four P M, four A M on Monday. उसका फोर पी एम संडे से, ठीक है, संडे के फोर पी एम से, ठीक है, उसका टेम्परेचर जो है वो कितना डाउन डाउन हो गया फोर ए एम मंडे के, ठीक है। तो देखिए यहाँ से कितना डाउन हो गया, दो, ठीक है, तो हम लिखेंगे जीरो से दो डिग्री सेल्सियस डाउन हो गया, ठीक है। फिर C, Smriti was given some medicine to treat the chest infection, about what time do you think the medicine began to reduce the infection and why? Around noon Sunday, ठीक है, वो कब उसका दिन से उसको मतलब असर होने लगेगा, because the sharp decrease in her temperature, क्योंकि उसमें सबसे ज़्यादा टेम्परेचर डिक्रीज हुआ है, है ना। तो नून संडे, संडे की बारह बजे तक के बाद उसका क्या होगा, उसका टेम्परेचर इन्फेक्शन थोड़ा कम होने लगेगा, क्योंकि यहाँ टेम्परेचर सबसे ज़्यादा डाउन हुआ है। फिर क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में देखिए, interest deposit in a year, use the graph to find interest पच्चीस सौ फॉर अ ईयर। आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के लिए क्या बताना है, इंटरेस्ट बतानी है। तो देखिए थाउजेंड डिपॉजिट हो रहे थे तो एट्टी इंटरेस्ट आ रहा था, जब टू थाउजेंड कर रहे थे तो वन सिक्सटी, आपको पच्चीस सौ के लिए निकालना है तो पच्चीस सौ इन दोनों के बीच में है ना, तो इन दोनों को ऐड करके उसका हाफ करेंगे, तब जाके क्या आएगा हमारा ऐसा ही। तो one sixty plus two forty करेंगे अपॉन टू, तो फोर हंड्रेड अपॉन टू तो टू हंड्रेड, तो फर्स्ट वाले का आंसर क्या आ जाएगा, ऐसा ही टू हंड्रेड। दूसरा, how much money should be deposit to get an interest पच्चीस सौ। जब हम इंटरेस्ट पच्चीस सौ लाने के लिए कितना करेंगे, तो उसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, thirty one thousand two fifty. Question number B का कि ये ग्राफ जो बनेगा वो लीनियर होगा, yes it is a linear graph. Okay, and tenth वाले में भी आपको यही करना है, सर्कमफेरेंस निकालनी है जब रेडियस फोर्टी टू हो, तो रेडियस फोर्टी टू है तो सर्कमफेरेंस निकालने का फॉर्मूला टू पाई आर होता है। टू पाई की वैल्यू क्या होती है, बाईस बटे सात, और आर की हमको कितनी दी है, फोर्टी टू। सेवन और फोर्टी टू सिक्स टाइम्स में गए, फिर सबका मल्टीप्लाई किया तो टू सिक्सटी फोर। ऐसे ही जब सेवन होगी रेडियस तो फोर्टी फोर होगा, ऐसे सबका कर्व बना देंगे। तो ये फर्स्ट वाले का है, और बी वाले में हमारा सर्कमफेरेंस टू ट्वेंटी है तो रेडियस बतानी है, तो रेडियस कैसे निकलेगी, सी अपॉन टू पाई करके। सी कितना है टू हंड्रेड ट्वेंटी और अपॉन में टू इंटू पाई की वैल्यू क्या है, बाईस बटे सात। सेवन को हमने अपॉन के अपॉन में होता है तो उसका रेसिप्रोकल हो जाता है, तो सेवन ऊपर चला गया, two twenty into seven upon two into twenty two cancel किया तो फाइव इंटू सेवन बचा जो कि थर्टी फाइव, ठीक है। तो ये आपका यहाँ क्लियर है, कोई डाउट है तो आप बताइए और इसे कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। Okay, thank you.